दोस्तों, हर दवा में कुछ न कुछ ऐसा होता है जो उसे दूसरों दवा से अलग कर देता है। फिर चाहे वो एंजाइटी हो, फियर हो, एंगर हो, होपलेसनेस हो, होपफुलनेस हो, वॉयलेंस हो, कोई भी चीज़ हो, एक दवा में वो अलग तरीके से होगा, दूसरे दवा में वो अलग तरीके से, तीसरे दवा में वो अलग तरीके से, लेकिन दूर से देखने पे एक ही जैसे लगते हैं ये। आज हम लोग एक मेडिसिन Psorinum के बारे में, उसके बारे में थोड़ा सा जानकारी लेंगे दोस्तों, थोड़ा सा इन्फॉर्मेशन लेंगे या उसके बारे में बात करेंगे, whatever it may be. Psorinum में एंजाइटी और फियर एक, एक अलग तरह से मैंने देखा है Psorinum के फियर और एंजाइटी को। पहले मैं ब्रीफ में थोड़ा सा बता दूं कि इनको किस चीज़ का एंजाइटी होता है। मोस्टली Psorinum पेशेंट को एंजाइटी होता है अपने हेल्थ को लेके, बिजनेस को लेके, फ्यूचर को लेके या सैल्वेशन को लेके। इन चार चीज़ों को लेके इसे एंजाइटी होती है, ठीक है। और ये एंजाइटी जब कभी भी होती है या जब भी पेशेंट महसूस करता है, उस समय उस पेशेंट के रेस्पिरेशन में प्रॉब्लम होने लगता है, यानी आ, उसको डिफ़िकल्ट रेस्पिरेशन होने लगता है, सांस लेने में तकलीफ होने लगती है, चेस्ट में पैल्पिटेशन होने लगता है, पसीने आने लगते हैं, समटाइम कभी-कभी उसके हाथ वगैरह भी कांपने लगते हैं, ठीक है। और इसकी ये एंजाइटी फील होती है चेस्ट में, और चेस्ट में कहाँ पे? हार्ट रीजन पे। और हार्ट रीजन पे इस एंजाइटी के साथ कभी-कभी ऐसा होता है Psorinum पेशेंट को कि वहाँ पे पेन होने लगता है और आ, वो पेन उसे और ज़्यादा एंग्शियस बना देता है। और इसकी एंजाइटी मोस्टली सुबह पाँच बजे से शाम को पाँच बजे तक होती है, या फिर रात को वो सोया हुआ है और अचानक उठे तो उसकी एंजाइटी बढ़ जाती है। या कभी-कभी ऐसा भी होता है Psorinum पेशेंट के साथ कि दिन भर वो ठीक रहता है और रात को उसकी एंजाइटी बढ़ जाती है। उसकी एंजाइटी गर्म कमरा या गर्म रूम में अक्सर एग्रीवेशन पाया गया है या बढ़ा हुआ देखा गया है।
एक खास चीज़ है, जैसा कि मैंने बताया, कुछ ना कुछ खास होता है हर दवा में। इसके मोडेलिटी में एक खास चीज़ यह है दोस्तों कि जब भी इसको एपिस्टैक्सिस होता है, यानी नाक से ब्लड निकलता है, तो इसकी एंग्जाइटी कम हो जाती है या इसका फियर कम हो जाता है। ये बहुत पिक्यूलियर है, खास है। ये तो हुआ एंग्जाइटी के बारे में दोस्तों। और फियर, फियर उसे डिजीज़ का होता है, जैसे आ, कोई इनक्यूरेबल डिजीज़, कैंसर हुआ, जो जल्दी क्योर ना होता हो, उस डिजीज़ का डर। और दूसरा मिसफॉर्चून, यानी आ, कुछ बुरा ना हो जाए, कुछ अमंगल ना हो जाए, कुछ बैड या कुछ ईविल ना हो जाए, इस तरह का डर Psorinum पेशेंट को होता है। यहाँ पे आ, ये वीडियो बनाने का मेन मुद्दा ये था कि मैं यहाँ पे इसके मिसफॉर्चून के बारे में थोड़ा सा बताऊँ आपको, जो इसकी ये फीलिंग है ना अमंगल, उसके बारे में। जैसा कि मैंने आपको बताया कि एंग्जाइटी जब होती है पेशेंट को तो पैल्पिटेशन होता है, यानी दिल की धड़कन बढ़ने लगती है, सांस फूलने लगती है, oppressed feeling in the chest, घुटन होने लगती है, ये सारे सिम्टम होते हैं। और साथ में कभी-कभी पेशेंट को चेस्ट में पेन भी होता है हार्ट रीजन पे। तो जब कभी भी ये Psorinum पेशेंट को चेस्ट में या हार्ट रीजन पे पेन होता है, उस समय वहाँ से ये सर्कल शुरू होता है दोस्तों। उस समय इसे लगता है कि हो ना हो मुझे कोई हार्ट की बीमारी हो गई, और फिर वो बहुत ज़्यादा बेचैन होने लगता है, वो एक जगह पे बैठ नहीं पाता, यहाँ वहाँ घूमने लगता है, रेस्टलेस हो जाता है, पसीने आने लगते हैं, हाथ पैर ट्रेम्बलिंग होने लगता है, एक एक पैनिक वाले स्टेज में चला जाता है। वो पूरा पैनिक, जैसे पागलपन नहीं होता उस तरह का, इतनी ज़्यादा घबराहट होती है उसे। उसे लगता है कि नाउ डेफिनेटली अब मुझे हार्ट का प्रॉब्लम ही है। और जब कभी भी पेन होता है और ये महसूस करता है कि ये हार्ट का प्रॉब्लम है, तो यहीं तक नहीं रुकता इसका एक साइकिल। अब हार्ट में पेन हुआ तो हार्ट की बीमारी मेरी इनक्यूरेबल है, अब ये ठीक नहीं होगी, अब इसकी वजह से हो सकता है मेरी मृत्यु आ जाए, यहाँ तक सोच लेता है। सो ये बात शुरू हुई थी एक छोटे से एंग्जाइटी से, और ये कहाँ तक सोच लिया, डेथ तक, राइट। इस तरह का मिसफॉर्चून या फियर ऑफ मिसफॉर्चून, कुछ बुरा होने वाला, इस तरह का अमंगल का डर Psorinum पेशेंट को होता है।
मैं दूसरे तरह से और एक एक्सप्लेन करने की कोशिश करता हूं दोस्तों। <coughs> जैसे इसे राइडिंग का डर लगता है, गाड़ी चलाने का, या फिर आ, समझो Psorinum पेशेंट किसी ऊंचाई पे है या फिर ऊंचाई से नीचे उतर रहा है। फॉर एग्जांपल समझ लीजिए पहाड़ से नीचे उतर रहा है वो, ओके, तो नीचे उतरते समय उसे ये डर लगता है कि कहीं मेरा पैर लड़खड़ा ना जाए, मैं गिर ना जाऊं, मैं मर ना जाऊं, इस तरह का डर। या अगर कहीं पे आग जल रही है और वो बगल से जा रहा है तो उसे लगता है यार ऐसा ना हो कि मैं आग में गिर जाऊं। और दोस्तों, विल पावर होने के बावजूद भी ये बंदा जब आग से गुजरता है, उसके पास से गुजरता है, तो लड़खड़ाने लगता है। मतलब कि इसका जो फियर ऑफ मिसफॉर्चून इतना स्ट्रांग होता है कि कभी-कभी ये फिजिकल लेवल पे उस पे अफेक्ट करता है, वाकई अफेक्ट करता है। That much fear he is having. अब सोचिए पहाड़ से नीचे आ रहा है, उसे डर है, लड़खड़ा रहा है, और हो गया तो, ऐसा हो गया तो, वैसे हो गया तो। एंड सम टाइम these thoughts, इस तरह के थॉट उसको वाकई फिजिकल लेवल पे अफेक्ट करते हैं, जैसा कि मैंने बताया कि उसके पैर लड़खड़ाने लगते हैं। इसी तरह से अदर फैकल्टीज जो उसके जीवन में दूसरी चीज़ें हैं उस पर भी इफेक्ट होती है। फॉर एग्जाम्पल ले लीजिए, अगर उसे डर हो गया कि कहीं मेरा बिजनेस ख़राब ना हो जाए, या उसे एंजाइटी आ गई, तो अपने ऊपर वो अपने डाउट, अपने एबिलिटी पे वो सवाल उठाने लगता है खुद ही कि शायद मैं बिजनेस के लायक नहीं हूँ, ऐसा ना हो मैं फेल हो जाऊँ बिजनेस में। और ये कब सोच आते हैं? हालांकि उसका बिजनेस बड़ा फलता फूलता है। मान लीजिए एक Psorinum का पेशेंट है जिसका बहुत अच्छा बिजनेस है, बहुत अच्छा टर्नओवर है, इस, इसके बावजूद भी अगर ये ख्याल आ गए तो यहाँ तक सोच लेता है कि मैं बिजनेस के लायक नहीं हूँ, कहीं मेरा बिजनेस कोलैप्स ना हो जाए, कहीं मैं बैंकरप्ट ना हो जाऊं। या फिर अगर वो बीमार है और वो अच्छा हो रहा है, समझिए 80% तक अच्छा हो गया, और उसको ये ख्याल आया अरे कहीं फिर बढ़ ना जाए, अगेन उसका ट्रिगर। इसलिए टाइफाइड के स्टेज में जब Psorinum पेशेंट लगभग पूरी तरह से ठीक हो रहा होता है, उसके बाद भी सडनली वो होपलेस स्टेज में चला जाता है। मेंटली, फिजिकली नहीं बता रहा हूं मैं।
अब किसी पेशेंट का टाइफाइड अगर 80% तक ठीक हो जाएगा, ऑब्वियसली वो सोचेगा अब 20% ही रह गया, अब ठीक हो जाएगा। पर Psorinum ऐसा नहीं सोचता। वो 20% के समय भी अगर उसको एंग्जाइटी या फियर आ गया तो वो 80% खत्म हो जाता है। ये डायरेक्ट जीरो पे आ जाता है, होपलेस स्टेज पे आ जाता है, डिस्पेयर। ये चीज़ें Psorinum पेशेंट को दूसरे दवाइयों से अलग करती है। हालांकि बहुत सी दवाइयों में फियर ऑफ मिसफॉर्चून है, fear something bad will happen, कुछ बुरा होने वाला है, कुछ अमंगल होने वाला है, ये एक नहीं कई दवाइयों में है, लेकिन इस तरह का सोच Psorinum में है। तो मैं बताना यही चाहता हूं दोस्तों कि हालांकि इसका विल पावर होता है, ये पोटेंशियल इसका होता है, सब कुछ इसके पा-, पास होता है, लेकिन जब ये चीज़ें इसके दिमाग में आती हैं तो ये अपने आप को बहुत डाउन कर देता है, या डाउन हो जाता है, करता तो कोई अपने आप नहीं है, हो जाता है। समझिए एक पहलवान है, अब वो लड़ रहा है, सडनली जीत रहा है, सडनली उसके दिमाग में आ गया अगर कहीं मैं हार गया तो मे बी मे बी Psorinum का पेशेंट अगर पहलवान है, अगर ऐसी सोच आए तो हार सकता है। यानी जीतते हुए बाजी को ये Psorinum का ये ख्याल हरा तक सकता है। This is very very unique of Psorinum. Okay दोस्तों, ये एक छोटी सी बात आपको Psorinum के बारे में बतानी थी इस वीडियो में। Thank you very much.